सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। गाइस, मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit। और आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि एक Web Designer और एक Web Developer में क्या अंतर होता है, दोनों में आ, क्या काम करना होता है। अगर एक आप Web Designer में जाना चाहें तो आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप एक Web Developer बनना चाहें तो आपको क्या करना पड़ेगा और कौन सा आपके लिए बेस्ट है, वो आज की इस वीडियो के अंदर कवर अप करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले बात करते हैं Web Designer की, कि एक Web Designer होता क्या है और ये इसका क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, क्या क्या स्किल्स जो है इसका रिक्वायरमेंट होती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Web Designer के अंदर हमारे पास में Web Designer का बेसिकली सिंपल सा मीनिंग है, एक ऐसा बंदा जो कि हमारी वेबसाइट्स के लेआउट्स को डिज़ाइन कर सके, that is called a web designer. अब Web Designer कोई कोडिंग नहीं करता है, वो जस्ट एक सिंपल जो टूल्स हैं, जो नो कोडिंग टूल्स हैं, उन्हीं का यूज़ करके वेबसाइट के लेआउट्स रेडी करता है। और इसको जो है स्किल्स की बात करें तो इसके पास में विजुअल डिज़ाइन, यानी कि हमारे पास में जो डिज़ाइनिंग है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, है ना। सेकंड नंबर पे आता है यूज़र एक्सपीरियंस, यानी कि इफ़ इन केस जैसे अब अगर हमारे पास में कोई वेबसाइट है उसका एक्सपीरियंस अच्छा होना चाहिए, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि किसी बिगिनर ने ही उसे क्रिएट किया है। एक प्रोफेशनल वेबसाइट और एक प्रोफेशनल एक्सपीरियंस वाली जो है वेबसाइट वहाँ पर आपको दिखनी चाहिए। और फिर सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे आता है ग्राफिक डिज़ाइनिंग का उसका नॉलेज होना चाहिए, किस तरीके से ग्राफिक्स होते हैं, कहाँ पर कैसा ग्राफिक्स रहेगा तो अच्छा लगेगा, कहाँ पर कितना कलर होना चाहिए वगैरह, ये सब चीज़ें ग्राफिक डिज़ाइनिंग के अंदर आती हैं, तो ये सब चीज़ों का नॉलेज उसे होना चाहिए। फिर फोर्थ वन आता है कि इंटरेक्शन डिज़ाइन, यानी कि हमारे पास में जो डिज़ाइन है वो इंटरेक्शन वाला होना चाहिए। लाइक like, बात किया जाए अगर बटन्स की तो हमारे पास में कुछ बटन्स होने चाहिए, कुछ इनपुट होने चाहिए। अगर बात की जाए एक फॉर्म की तो फॉर्म के अंदर जिस प्रकार एक बटन्स होते हैं, कुछ इनपुट फील्ड्स होती हैं, राइट, तो वो एक इंटरेक्शन होता है साथ में। तो अगर यूज़र से क्लिक करता है बटन पे, फिर एक नेक्स्ट पेज पे जाता है, है ना, या फिर अगर बटन पे क्लिक होने पे कुछ हो रहा है तो that is called an interaction. वैसा इंटरेक्शन भी आपको जो है वहाँ पर देना पड़ता है। फिर रही बात फिफ्थ पॉइंट की, that is a responsive design, यानी कि जो भी आप लेआउट बना रहे हो वो चाहे वो मोबाइल स्क्रीन पे देखें तो भी अच्छा दिखना चाहिए, चाहे हमारे पास में अगर वो एक लैपटॉप स्क्रीन पे हो या चाहे हमारे उसमें डेस्कटॉप स्क्रीन पे हो या टैबलेट पे देख रहे हो, किसी भी डिवाइस पे देखें हमारी जो वेबसाइट है एकदम अच्छे से दिखनी चाहिए। जैसे कि अगर अपन एग्जांपल है इसके ऊपर यहाँ पर, तो हमारे पास में सिंपली सेम चीज़ कर रखी है, एक वेबसाइट है, अभी के लिए अपन इसी के वेबसाइट का लेते हैं जिसके ऊपर हमारे पास में सिंपल एक कार्ट है, है ना। अब यहाँ पर हमारे पास में कुछ इनपुट फील्ड्स भी हैं जो भी अपन ने देखा था इंटरेक्शन डिज़ाइन के अंदर होनी चाहिए।
फिर कुछ बटन्स भी हैं, कुछ टेक्स्ट हैं, एक यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा आ रहा है। साथ ही साथ इसमें ग्राफिक डिज़ाइनिंग की नॉलेज काफ़ी अच्छे से यूज़ की गई है, कहाँ पर कैसी कलर थ्योरी होनी चाहिए, है ना, पूरा ब्रांड के साथ में मैचिंग होनी चाहिए, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर जो आपको देखने को मिल रही हैं। सेम वे इसी के अंदर हमारे उसमें responsive design भी है, यानी कि डेस्कटॉप स्क्रीन्स पे या बाकी स्क्रीन्स पे वो ऐसा दिखेगा। जब हमारे उसमें वो एक मोबाइल स्क्रीन के ऊपर जाएगा तो हमारे उसमें इसको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, राइट। सो ये होता है हमारा एक Web Designer का काम। अब बात करते हैं हमारे पास में Web Developer का, कि एक Web Developer का क्या काम होता है। Web Developer का बेसिकली तीन काम होते हैं और तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए एक एक करके सबको देख लेते हैं। पहला आता है फ्रंट एंड डेवलपमेंट, यानी कि हमारे पास में जो भी Web Designer ने अभी तक डिज़ाइन किया है उसने नो कोडिंग स्किल्स का यूज़ करके, यानी कि ग्राफिक्स का, let's say अगर अपन बात करें हमारे पास में फोटोशॉप हो गया है ना, एलिमेंटर हो गया, या ऐसी कुछ चीज़ें हैं उनका यूज़ करके उसने डिज़ाइन किया वेब वेबसाइट को। अब आपको उसने जो विजुअलाइज किया है, अब उसको आपको एक्चुअल कोडिंग करके उसको एज एन रियल वेबसाइट बनाना पड़ेगा, है ना। तो that is called the front end development. ये पहला स्टेप होता है Web Developer का। जो भी Web Designer ने बनाया है कंटेंट, उसको जो है सिंपली कोडिंग के थ्रू आपका उसको वहाँ पर आपकी वेबसाइट रेडी करना। सेकंड नंबर बात करें तो आता है बैक एंड डेवलपमेंट। ठीक है, फ्रंट एंड डेवलपमेंट हो गया, सामने बन गई वेबसाइट, बहुत है। अगर हमारे पास में यहाँ पर let's say proceed to checkout पे क्लिक हो, देन उसके बाद हमारे पास में नेक्स्ट कहाँ जाना चाहिए, हमारा जो डेटा है वो कहाँ सेव होना चाहिए, हमारा डेटा किस तरीके से जाना चाहिए, क्या डेटा जाना है और क्या नहीं जाना है, है ना। हर चीज़ का जो है वो बैक एंड डेवलपमेंट में देखा जाता है कि अगर हमारे पास में इस बटन पे क्लिक हुआ, देन वो एक पीछे एक और राउट पे जाएगा, यानी कि एक और यूआरएल पे जाएगा, जहाँ पर हमारे पास में सारी की सारी ये जो इन्फॉर्मेशन जितनी भी कार्ट में डली हुई हैं चीज़ें, ये सारी की सारी यहाँ से जाकर वहाँ पर जाएंगी, क्वांटिटी वगैरह सब कुछ एक साथ जाएगी। तो that is called an back end development. ठीक है, जिसके थ्रू हम, और ये भी पूरा कोडिंग के थ्रू होता है, जिसके थ्रू हम जो है जितनी भी हमारा फ्रंट एंड से डेटा आ रहा है हम उसको बैक एंड के ऊपर सिंपली मॉडिफाई करते हैं। ठीक है, अब एक लास्ट ऑप्शन आता है, एक लास्ट स्टेप आता है, that is called database management. अब ठीक है भाई, हमारे उसमें फ्रंट एंड डेवलपमेंट हो गया, हमने वहाँ पर जो कार्ट बना दी, ठीक है, उसने तीन प्रोडक्ट सेलेक्ट किए, दैट्स परफेक्ट। फिर हमारे उसमें सेकंड आ गया बैक एंड डेवलपमेंट, हमारे उसमें डेटा बैक एंड पर आ गया। ठीक है, अब रही बात उस डेटा को सेव करना, तो उसके लिए हम यहाँ पे यूज़ करते हैं डेटाबेस मैनेजमेंट, राइट। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट का यूज़ करते हैं, जिसके अंदर हमारे पास में जो भी डेटा आया है हम उसको डेटाबेस के अंदर स्टोर करवाते हैं, जिसके अंदर हमारे पास में क्वांटिटी हो गई, मेन प्राइस हो गया, रही बात अपने प्रोडक्ट कौन सा है, वो सब चीज़ें हो गई, राइट। ये सारी चीज़ें जो हैं हमारे पास में डेटाबेस के अंदर जा कर के स्टोर होती हैं। ठीक है, ये होता है फ्रंट एंड सॉरी एक Web Developer का काम। तीनों चीज़ों में उसको होना चाहिए।
पहले फ्रंट एंड डेवलप करना है, देन बैक एंड डेवलप करना है एंड देन डेटाबेस डेवलप करना है। ये तीनों काम होते हैं एक Web Developer के। अब अगर आपका बात किया जाए कि आप किस फील्ड के अंदर जा सकते हो, तो अगर आपका डिज़ाइन, आपका जो इंटरेस्ट है वो क्रिएटिविटी में है, डिज़ाइंस के अंदर है, यूआई डिज़ाइन करने में है, यानी कि काफ़ी अच्छा आप यूज़र इंटरफेसेस डिज़ाइन कर सकते हो, कोडिंग आपके आप नहीं जाना चाह रहे कोडिंग के अंदर, तो आप एक Web Designer के थ्रू Web Designer जो है आप बन सकते हैं। तो क्योंकि इसके अंदर आपके पास में नो कोडिंग स्किल्स ही चाहिए हैं। सिंपली आपको कुछ सॉफ्टवेयर्स का नॉलेज होना चाहिए, लाइक एडोबी फोटोशॉप हो गया, इलस्ट्रेटर हो गया, जिसके अंदर आप ग्राफिक्स बना सकते हैं, लेआउट्स बना सकते हैं, राइट। ये सारी चीज़ें आप जो है Web Designer के अंदर अगर आप करना चाहो तो आप Web Designer बन सकते हो। रही बात अगर आपको कोडिंग ही करनी है तो आप Web Developer में आ सकते हो, जिसके अंदर आप front end, back end and database के बारे में जानो और उसके बाद में आप एक Web Developer बन सकते हो। ठीक है जी, तो आज अपन इतना ही करते हैं, आज की इस वीडियो के लिए इतना ही करते हैं। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।